आज मैं बना रही हूँ मीठे पुए या गुलगुले। तो जो भी आप बोलते हैं, इसके लिए पहले हम चीनी को मेल्ट कर लेंगे। तो मैंने एक कप पानी में ये डेढ़ कप जितनी चीनी को मेल्ट कर लिया है, थोड़ा गर्म करके फिर ठंडा कर लें। दो कप आटा लिया है, ये मैंने गेहूँ का आटा है और इसमें करीब मैंने आधा कप मैंने सूजी ऐड किया है। तो आपको जितना चाहिए उस हिसाब से ले लें। मैंने आधा कप इसमें सूजी डाला है और इसमें डाल रही हूँ मैं सौंफ। तो आधा चम्मच जितना सौंफ डाला है और उस पानी को ऐड कर देंगे और पहले इसे अच्छे से घोल लेंगे। तो इसका हमें घोल बनाना है एकदम। अब मैंने एक कप जितना बस दूध डाला है, बाकी पानी डाल के हम इसका एकदम अच्छा घोल तैयार कर लेंगे, जैसे चीले का होता है, उससे बस वैसा ही हमें घोल चाहिए। तो घोल जब हमारा तैयार हो जाएगा, तब हम इसके पुए बनाएँगे। तो हमारी तरफ़ तो इनको मीठे पुए या फिर छोटे छोटे बनाते हैं तो उनको गुलगुले बोलते हैं। आपकी तरफ़ इसे क्या कहते हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ। तो ये देखिए अच्छे से घुल गया है और इसका बैटर जो है पूरा अच्छे से हम फेंट लेंगे। थोड़ी देर फेंट लें और इसे पाँच से दस मिनट आप छोड़ दें, क्योंकि आटा जो है वो थोड़ा फूल जाता है। इसके लिए मैं एक सब्ज़ी बनाऊंगी इसके साथ खाने के लिए। तो मैंने ऑयल ले लिया है कढ़ाई में गरम करने के लिए और थोड़े से पानी में लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर डाल दिया है। ऑयल में जीरा डालेंगे, हरी मिर्ची बारीक कटी हुई डालेंगे और टमाटर डालेंगे, फिर ये मसाला डाल देंगे और थोड़ा सा ग्रेट करके जिंजर डाल देंगे इसमें। और टमाटर सॉफ्ट होने तक हम इस मसाले को भून लेंगे। तेल अच्छे से छूट गया है, मसाला अच्छे से हमारा भुन गया है। अब मैं क्या ये मेरा जिंजर नहीं डाल पाई थी, भूल गई थी, बाद में मैंने जिंजर ऐड किया है। आलू बॉईल करके फोड़ के रखे हुए हैं और अब मैंने करीब दो कप जितना पानी डाला है और इस पानी को अच्छे से उबलने देंगे। उसके बाद हम आलू डालेंगे, ऊपर से हरा धनिया डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला और अमचूर पाउडर डालेंगे। फिर एक कढ़ाई में हम घी लेंगे थोड़ा सा, आप ऑयल में भी बना सकते हैं। और एक कलछी जैसा, दो कलछी जैसा, ये छोटी थी इसलिए उससे डालेंगे और इसे फैला देंगे। ऐसे ही पलट देंगे इसको और मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे ताकि अंदर तक पक जाए।
ये इसके किनारे एकदम क्रिस्पी हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे। तो इसे दबाते हुए निकालेंगे जिससे कि इसका घी या ऑयल जिसमें सेके हैं वो अच्छे से निकल जाए। इसी तरह से दूसरा भी हम डालेंगे और इसे थोड़ा फैला देंगे। आप इनको बहुत ज़्यादा मोटे ना बनाएं, थोड़ा सा फैला दें जिससे कि सिकने में थोड़ी आसानी रहे। बहुत अच्छे से मतलब किनारे इसके क्रिस्पी हो जाते हैं। इसी तरह से सेक लें और थोड़ा दबाकर इसे साइड में करके ही निकालें। बहुत अच्छे बनते हैं और इसे सब्जी के साथ, रायते के साथ आप इंजॉय करें तो ज़रूर बनाकर देखें। और रेसिपी अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलते हैं हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ। Thank you.